कौन है मीरपुर का कसाई? फांसी के लिए सड़कों पर उतरे थे लड़के। sheikh hasina के देश छोड़ते ही बांग्लादेश के तेवर बदलने लगे हैं। बांग्लादेश की चाल ढाल सब अलग दिख रही है। उसे अब भारत की दोस्ती दुश्मनी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तभी तो वो लगातार भारत विरोधी कदम उठा रहा है। पहले उसने बाढ़ का दोष मढ़ा और अब उस पार्टी पर रहमदिली दिखाई जिसने हिंदुओं पर हमले किए, सैकड़ों बांग्लादेशियों को मौत के घाट उतारा। जी हां, हम बात कर रहे हैं जमात इस्लामी पार्टी की। बांग्लादेश की यूनुस सरकार ने जमात इस्लामी पार्टी पर से बैन हटा दिया है। साथ ही उसकी छात्र इकाई इस्लामी छात्र शिविर से भी प्रतिबंध हटाया है। ये वो पार्टी है जिसके एक नेता के खिलाफ कभी पूरा बांग्लादेश सड़कों पर उतर आया था। बांग्लादेश में भयंकर प्रदर्शन हुआ था और लाखों नौजवानों ने एक सुर में फांसी की मांग की थी। जमात इस्लामी के उस नेता के बारे में जानने से पहले जानते हैं कि यूनुस सरकार ने क्या तर्क देकर ये बैन हटाया है। बांग्लादेश में जब से मोहम्मद यूनुस की अगुवाई में अंतरिम सरकार बनी है, तब से चीजें बदली बदली नजर आ रही हैं। ऐसा लग रहा है कि मोहम्मद यूनुस को भारत की दोस्ती की जरा भी परवाह नहीं है। यही वजह है कि यूनुस सरकार ने बुधवार को दक्षिणपंथी जमाते इस्लामी और इसकी छात्र इकाई इस्लामी छात्र शिविर से बैन हटा दिया है। इसके लिए यूनुस सरकार ने तर्क यह दिया कि जमाते इस्लामी के खिलाफ कोई सबूत मौजूद नहीं है कि वो टेरर एक्टिविटी में शामिल रहा है। जमाते इस्लामी को क्लीन चिट मिल चुकी है। अब जानते हैं कब और क्यों बैन लगा। बांग्लादेश की तत्कालीन पीएम sheikh हसीना ने राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शनों के समय जमाते इस्लामी पर प्रतिबंध लगा दिया था। sheikh hasina सरकार ने 1 अगस्त 2024 को जमाते इस्लामी पर बैन लगाया था। sheikh hasina सरकार का आरोप था कि इसने ही स्टूडेंट्स के प्रदर्शन को भड़काया था। साल 2013 से ही जमाते इस्लामी के चुनाव लड़ने पर बैन है। जमाते इस्लामी पार्टी पर चरमपंथी और आतंकवादी संगठन होने का आरोप लगा था। पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने जमाते इस्लामी के चुनाव लड़ने पर बैन लगा दिया था। हालांकि अब यूनुस सरकार का कहना यह है कि जमाते इस्लामी पर आतंकवाद निरोध कानून 2009 के तहत लगाया गया बैन हटा दिया गया है, क्योंकि संगठन के खिलाफ कोई खास सबूत नहीं है। मोहम्मद यूनुस आखिरकार क्या कर रहे हैं, अब समझते हैं कि आखिर यूनुस सरकार ने बैन क्यों हटवाया। तो उसकी सबसे बड़ी वजह है यूनुस सरकार लगातार sheikh hasina के फैसलों को पलट रही है। इससे पहले मोहम्मद यूनुस सरकार ने 26 अगस्त को कट्टरपंथी संगठन अंसारुल्लाह बांग्ला टीम के मुखिया रहमानी को पेरोल पर रिहा कर दिया था। इस गुट पर आतंकी संगठन अलकायदा से संबंध रखने के आरोप है। sheikh hasina सरकार ने 2015 में बांग्ला टीम पर बैन लगा दिया था। दरअसल मोहम्मद यूनुस सरकार ने बैन हटाकर बांग्लादेश की जनता के सामने उदारवादी बनना चाहती है। वो sheikh hasina के खिलाफ गुस्से को सियासी तौर पर भुनाने की कोशिश में लगी हुई है।
जब मुल्ला के खिलाफ सड़क पर उतर आए थे लाखों बांग्लादेशी, मोहम्मद यूनुस ने उस पार्टी से बैन हटाया है जिसके नेता रहे अब्दुल कादिर मुल्ला के खिलाफ सड़कों पर पूरा बांग्लादेश उतर गया था। बात फरवरी 2013 की है। बांग्लादेश में जमात इस्लामी पार्टी के नेता रहे अब्दुल कादिर मुल्ला को मानवता के खिलाफ अपराधों का दोषी पाया गया था और उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी। कादिर मुल्ला पर 1971 के युद्ध के समय हत्या समेत कई अपराधों में शामिल होने के आरोप थे। लाखों बांग्लादेशी कादिर मुल्ला के उम्र कैद की सजा से संतुष्ट नहीं थे, वो फांसी की मांग कर रहे थे। कादिर मुल्ला को फांसी दो का नारा लगाते हुए लाखों नौजवान बांग्लादेश की सड़क पर उतर आए थे। करीब एक लाख से भी अधिक नौजवानों ने मुल्ला के लिए फांसी की सजा की मांग करते हुए एक पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। 22 फरवरी 2013 से करीब 22 दिनों तक शाहबाग चौराहे पर विरोध हुआ था और मुल्ला के लिए फांसी की सजा की मांग हुई थी। कादिर मुल्ला को कब मिली फांसी ये भी आपको बताते हैं। नौजवानों की मांग का असर ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने अब्दुल कादिर मुल्ला को फांसी की सजा दी थी। 13 दिसंबर 2013 को मानवता विरोधी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए अब्दुल कादिर मुल्ला को फांसी पर लटकाया गया। अब्दुल कादिर मुल्ला को 1971 के स्वतंत्रता आंदोलन के समय दुष्कर्म, हत्या और नरसंहार का दोषी माना गया था। उस वक्त जमाते इस्लामी दल के सहायक महासचिव था। आपको बताएं कि बांग्लादेश में उन्नीस सौ इकहत्तर के स्वतंत्रता आंदोलन में पाकिस्तान सरकार से मिल जाने वाले लोगों को युद्ध अपराधी कहा जाता है। अब्दुल कादिर मुल्ला को मीरपुर का कसाई भी कहा जाता था। अब्दुल कादिर मुल्ला युद्ध अपराधी के अलावा 344 नागरिकों की हत्या का दोषी भी था।